हेलो, फ्री एक्सपोर्ड इंपोर्ड लर्निंग में आपका स्वागत है, I am Parish Solonky international export import business trainer, यस तो आप जो है एक घर बेटे बेटे export import learn कर सकते हो, मैं क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि यहाँ पे देखो, मैं बहुत important चीज है कि मैं आपको help करना चाहते हैं, और help भी क्यों करना मैं एक organization का member हूँ जहां पर हमारा philosophy गीवरे पहले जितना अब दोगे जितना आप किसी को help करोगे 3 गश्ट अपको मेंखो तो आइकन है प्रक्टिकल चीजे क्या आइविल है यूपर वाला मुझे एल्प करेगा तो और दूसरा आपने देखा होगा मेरी जो ट्रेनिंग रहती है उसे एक दो एक दो वुमन भी आ जो वुमन है वह आते हैं तो मैं उसे पूछता हूँ कि आप क्या करते हो क्या करते हूं लेक्तुत हो हैं साथी तो मैंने आपका ट्रेनिंग जोइन किया तो वह और बाहर बाहर सिटी से भी आते हैं एदर्डबाड़ चन्नमाइब Singalore से वह आते हैं तो वह बिग नहीं तो बहुत नोलाकर बनैली चोडा के यहां बहुत मुश्किल था बहुत इतने पुरे देश में है, जो यहां से में भी नहीं आ सकते हैं, और चीजे आप बैटे हैं सकते tehdада, पता हो क्या चीज है और कियसे होता है भी फिरह ञाता है। को नहीं सब कर दो पर होको देश को पिर सकते हैं, So, you know, thank you very much for watching this video. Let's start export import. What is export and what is import? So, export import start करने से पहले ये समझना जरूरी है. What is export and what is import? So, exports means हमारी country से दूसरी country में कोई भी सावान और सर्विस को पेजना With legal way उसे बोलते है, export. वरना आपको पता है कहीं लाइक दाउद जी की बात करें, तो कि वो भी सामान भेजते तो उसको बोलते जो है समगलिंग बोलते कहीं लोग है स्मगलिंग उसे बोलते है तो यहां पर जो एक important चीज है हमारी country से दुसरी country में सामान कोई भी सामान product कोई भी चीज और services जैसे कि मैं training देता हूँ मैं training service export भी करता हूँ मैं तो service जो है यहां से दूसरे country में भेजना उसे बोलते है export and import मतलब दूसरी country में से कोई भी सामान या service हमारी country में लाना with legal way उसे बोलते है import तो यह था हमारा export and import और export import start करने सबसे important चीज़े foreign trade policy FTP means foreign trade policy विदेश्वयापार है तो यह विदेश्वयापार कैसे होगा विदेश्वयापार कैसे होगा उसके उसके लिए हमारी government पूरी एक जो उसको बोलते FTP foreign trade policy विदेश्वयापार कैसे होगा तो उसके rules and regulation के हिसाब से विदेश्वयापार होता है और अभी अच्छी बात है कि आम आदमी मलब किसी के पिरे यह business opportunity कोई भी बंदा बिजनेस कर सकता है चोटा हो बड़ा हो चोटा business कर सकता है बड़ा हो तो बड़ा business करेगा तो यह opportunity सबके लिए समान opportunity आज पहले किया था बड़े बड़े लोगी बिजनेस करते थे बड़ा कोई भी चोटा बंदा भी बिजनेस कर सकता है कैसे क्यों ऐसे कर सकता है मतलब हमारी जो government नहीं गवर्मेंट है उसे जो फोरेंटेर पोलीसी है अभी जो अभी की जो फोरेंटेर प सबसे पहले एक्सपोर्ट इंपोर्ट को पूरा सिस्टेमेटिक किया है और एक्सपोर्ट में तकलिप ही नहीं एक्सपोर्ट को पूरा सपोर्ट करती है हमारी जो government एक्सपोर्ट को सपोर्ट करती है इंपोर्ट को फैसिलिटेट करती है तो एक्सपोर्ट को सपोर्ट करने के लिए गवर्मन ने बहुत अच्छे स्टेप लिए बहुत चारे बेनिफेट्स दे रही है और अभी क्या हुआ क्यों यह सब बिजनस कर सकते क्योंकि यह सबी चीज ऑनलाइन हो चुकि आजकल अब यहां पर की इंट्रेशल बिजनस एक अच्छी बात है कि यहां पर किसी का किते कुछिं। मोनोपॉली को सकता है कि क्योंकि किम अनुद्श से ज्यादा कंट्री जहां पर Our business कर सकते है तो बहुत बढ़िसा प्लेटफंस जो है प्लैट्वां है, यहां पर इंतरे बिजनेस का ओर वहां पर बिजनेस कर सकते हो, आपको बिजनेस करना है, तो आज कोई भी बन्दा, कोई भी remote area में बैठ के, किसी को भी connect कर सकता है, कोई भी remote area में उसके पास laptop होना चाहिए, या computer होना चाहिए और smartphone होना चाहिए में important चाहिए smartphone, laptop, computer से भी काम हो सकता है तो वो किसी को mail कर सकता है, communicate कर सकता है और यह जो उसकी बाहर ढून सकता है और import करना है, तो import में भी बहुत अच्छी facility है आज import में भी हमारी government ने अच्छी facility यह दी है कि अभी जो strict हो गई है, पहले क्या था आपको पता है इंडिया में पूरा कि थोड़ा बहुत कहीं पैसे खिलाने से कुछ भी हो सकता है मनलब काम करवाए सुना है कि यह से काम होता है, कस्टम में भी ऐसा होता है अबने सुना है, तो ऐसा होता था कि अभी क्या होगा है, अभी पूरा आ tut很好 करने वाले उसको चाहे हे उनलाइन हों के सब मतुवन हों करने से شथ हैं और ओनलाइन होने से सबको फाइदा हुआ आपाने से सबस्काइधा नहीं हो लोग और असे फाइदा है तो उसने फिर बोला कि मैंने सब कोस्टिंग किया उसका लोजिस्टिक का वगरे का कोस्टिंग किया जो भाव में मुझे यहां पढ़ रहा है ना उससे कम भाव में मिल रहा है सब्सक्राइब करने वाला था अब इतना नहीं रहा है कम हो और अभी और भी गवर्मेंट स्ट्रिक्ट होगी तो पूरा कम होगा तो सब के लिए सेम अपर्चूटी है आपने सुना होगा अंडर इनुवे सिंग करके महल लाते ड्यूटी कम कर वाव चाथ तो हम जैसे जन्यून लोग है जिसको पता है इसना पता नहीं है और करना नहीं चाहते पता तो करना नहीं चाहते क्यों इसके मगिजमारी में पढ़ना तो जो है उसके लिए आसान ओग में इधर उदर लोग करते हैं गवर्मेंट ने क्या किया कोई इंपोर्ट करता है उसे बोल देता है बंदा कि यह जो पेपर है टेंट रूपीज में लाएं उस पेंटी परसेंट ड्यूटी हो सपोस्ट तो उसमें टेन का टू रूपीज बना पड़ता है अगर हंडेड के द है तो गवर्मेंट ने अच्छा किया कि एसी कोई प्रोडेक्ट उसके वजन पर ड्यूटी कर दी पेपर चाहे रदी हो कुछ भी हो आपका जो एक रूपया हो सो रूपया हो फिक्स ड्यूटी इतना देना है जैसे लकडी में होता था कि लकडी में होता था तो स्क्वेर फ इस पोर्ट में ऑपर्टुट्टी और एक्सपोर्ड में पूरा ऑनलाइन होने से बहुत बढ़िया है आज जो वर्ल्ल जो है पुरा ग्लोबल जो ग्लोब पूरा उप ग्लोबल विलेज बन गया है को इतना में अभी रिशर ले चायना जाकर आया हूनों अभी नेक्स में दुबई में जाने वाला तो इतना का इंटरनेशल ट्रावलिंग वेरी इजी हो चुका है तो बहुत बढ़िया है तो फॉरेंटेट पोलिसी के हिसाब से पूरा एक्सपोर्ड इंपोर्ट बिजनेस होता है फिर इसमें एक्सपोर्ड जो करना उसके भी सब रूल्स होते हैं आप किसको कितना सेंपल बेज सकते हो आपको सेंपल बेजना है तो किसी को वह भी पॉलिसी में डिफाइन है कि आप सेंपल कितने भी बेज सकते हो आपको जो है जस्टिफाइब करना पड़ेगा फिर है एक्सपोर्ड सेंपल और इंपोर्ड सेंपल तो आप कितने भी सब्सक्राइब कर सकते दूसरा है एक्सपोर्ट ऑफ गिफ्ट और इंपोर्ट ऑफ गिफ्ट कितना कीफ्ट आप किसी को दे सकते हो कितना आप ले सकते हो तो वह भी वहां पर जस्टीफाइब हुआ है कि इंपोर्ट में बात करूँ अप्रोक्सिमेटलेकर मा नॉलेज आपको चेकर सकते हो लेटेश अब्डेट पर माइन वह इंपोर्ट फाइफ लाग तका घिफ्ट वह इंपोर्ट कर सकता है तो उससे ज्यादा का होगा तो आपको परिश्बुटे भरना पड़े कि शेंट रोक पर फिर भी उसे ड्यूटी बढ़नी पड़ें इंडिया में आपको पता है बहुत वह स्याल लोग है कि मेरेका तो सब गिफ्ट आ रहा है तो उसी जाप से पूरा करेंगे तो यह जो यहां पे पूरा जो है तो यहां पे सब पैसिफाइड नियम है तो यह पूरी समझने की ब सब्सक्राइब आपको एक ध्यान रख के बिजनेस करना है एक इंपोर्टन चीज है थैंक्यू वेरी मच पर वाचिंग इस वीडियो और आप प्रैक्टिकली एक्सपोर्ट इंपोर्ट बिजनेस सिखना चाहते हो तो आप जो मेरा ट्रेनिंग आप जोन कर सकते हो मैं एक्स इंपोर्ट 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 बिजनेस और मैं एक्सपोर्ट इंपोर्ट बिजनेस सिखाते हो आप प्रैक्टिकली जो है पूरा लेर्न करना चाहते हो जल्दी लेर्न कर सकते हो और आप फ्री में सिखना चाहते हो तो आप जो यहां पे मेरा मारा चैनल सब्सक्राइब किजिए अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए खेर कीजिए और मेरा चैनल सबस्क्राइब कीजिए मेरा एक इस वीडियो मेरे अपडेट जो भी है आपको मिलते रहेंगे थै की वेरी मुच करें झाल, झाल, झाल.